Hello everyone, this is Deepak Tiwari और इस वीडियो में हम यूज़ पढ़ने वाले हैं वो है वुड कीप का प्लस सेक्शन में आईएनजी होगा। But before start the video I would like to ask you the three questions. The first one is वह अलमारी में कुछ ढूंढ रहा था। सेकंड वन इज़ वह हकला रहा था। और थर्ड है उसके नाक से खून निकल रहा था। And all of three answer you would get at the end of video. So इस यूज़ का हम यूज़ तब करेंगे जब फ्यूचर में कोई काम जारी रहने वाला है और उसको हम बताने वाले हैं। तो जैसे सेंटेंस का यहाँ पे एग्जांपल देख सकते हैं कि शायद मैं आता रहूँगा, शायद वह यही गलती करता रहेगा, या फिर मैंने कहा क्या आप यहीं बैठे रहेंगे, यही सेंस होगा। हमने इससे पहले एक वीडियो किया था will keep action I N G, इससे हम उसी फॉर्म का है, बस इसमें जब हम वुड का यूज़ करेंगे तो बात हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होगी, शायद वर्ड जुड़ जाएगा। जैसे आप है कि शायद मैं आता रहूँगा तो इसको कैसे बोलेंगे, आई वुड कीप कमिंग, शायद मैं आता रहूँगा। इस दोनों का भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे एग्जांपल है कि शायद मैं आता रहूँगा, कैसे बोलेंगे, आई वुड कीप कमिंग, शायद मैं आता रहूँगा। सेकेंड वन है कि शायद वह यही गलती करता रहेगा, तो बोलेंगे he would keep making same mistake. गलती के लिए हमेशा मेक आता है, डू नहीं आता है, ध्यान रखना आप, शायद वह यही गलती करता रहेगा। थर्ड है कि आप यहीं बैठे रहेंगे, रिस्पेक्टली पूछ रहे हैं, तब क्या बोलेंगे, would you keep sitting here, would you keep sitting here, क्या आप यहीं बैठे रहेंगे। इसको हियर नहीं बोलना, या तो हियर या फिर हियर, र नहीं आना चाहिए। अब हम यहाँ बेसिक से देखते हैं तरीके से। देखिए आपको पता है कि सेंटेंस दो तरह से होता है, या तो आंसर करने के लिए या फिर क्वेश्चन करने के लिए। तो जब हम जवाब देते हैं तो या तो अफर्मेटिव होता है हाँ में, जैसे कि पहला अफर्मेटिव है, और दूसरा या तो ना में, यानी कि नेगेटिव सेंटेंस है। तो अफर्मेटिव और नेगेटिव दो में हम किसी को जवाब देते हैं। और जब हम सवाल करते हैं तो मैक्सिमम चार तरीके होते हैं, जैसा कि यहाँ पे है, ये मैक्सिमम है क्वेश्चंस का वे, इसके बाहर कोई और तरीका होता नहीं है, राइट। तो हम शुरू करते हैं वन बाई वन। जैसे एक नंबर है यहाँ पे कि वी वुड कीप गोइंग, हम लोग जाते रहेंगे, शायद हम लोग जाते रहेंगे। इसका मतलब हुआ कि शायद हम लोग जाते रहेंगे, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है। अगर हंड्रेड परसेंट श्योर है तो वुड की जगह हम कीप का यूज़ करेंगे, विल का यूज़ करेंगे, बोलेंगे कि वी विल कीप गोइंग, हम लोग जाते रहेंगे जब कन्फर्म है तो। बट उसमें शायद वर्ड जोड़ना है, जैसे कि पहला सेंटेंस का हिंदी क्या हुआ कि शायद हम लोग जाते रहेंगे, वी वुड कीप गोइंग, तब हम ऐसे यूज़ करेंगे इस तरीके से। इससे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं और। The first one is I would keep going there, शायद मैं वहाँ जाता रहूँगा। सेकेंड है ही वुड कीप ड्रिंकिंग, शायद वह पीता रहेगा। और थर्ड है I would keep I would keep meeting them, शायद मैं उन लोगों से मिलता रहूँगा। तो ये थ्री सेंटेंसेस हो गए जो कि अफर्मेटिव है, हाँ वाले सेंटेंसेस है। अब बारी आती है नेगेटिव सेंटेंसेस की। दो नंबर जैसे कि सेंटेंस है कि she wouldn't keep supporting you, वो आपको सपोर्ट नहीं करती रहेंगी, शायद वो आपको सपोर्ट नहीं करती रहेगी, इसका हिंदी ये भी हो जाएगा, मतलब कि हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है। तो इसका हिंदी क्या हुआ, she wouldn't keep supporting you, शायद वो आपको सपोर्ट नहीं करती रहेंगी। अब इससे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। अगला है नेगेटिव सेंटेंस का इसका एग्जाम्पल, जैसे कि he wouldn't keep doing job, शायद वह जॉब नहीं करते रहेंगे। नेक्स्ट है कि she wouldn't keep telling you, शायद वो आपको बताती नहीं रहेंगी। और थर्ड है Ravi wouldn't keep helping you, Ravi आपकी हेल्प नहीं करते रहेंगे। अब यहाँ पे हो गया ये नेगेटिव सेंटेंसेस। अब हम देखते हैं अगला।
तो अब हमने बताने के तरीके तो कर लिए, या तो हाँ में या फिर ना में। अब आती है इंटरागेटिव क्या वाली बात। सेंटेंस है would you keep visiting today, क्या आज आप घूमते रहेंगे? जब रेस्पेक्टली पूछना है ना किससे, तो हम वुड का यूज़ करेंगे। रेस्पेक्ट भी है और पोलाइटनेस भी है। तो सेंटेंस है यहाँ पे कि थर्ड नंबर कि would you keep visiting today, क्या आज आप घूमते रहेंगे? Let's see few examples of this use. The first one is would you keep telling a lie, क्या आप झूठ बोलते रहेंगे? सेकेंड है would your mom keep cooking today, क्या आज आपकी मॉम खाना बनाती रहेंगी? और थर्ड है कि would you keep forcing her, क्या आप उसे फोर्स करते रहेंगे? तो ये हो गए अपने इंट्रागेटिव सेंटेंस। फोर्थ है नहीं के साथ क्या वाला सेंटेंस है कि वुडंट तन्नू कीप हेल्पिंग, क्या तन्नू हेल्प नहीं करती रहेंगी? अब इससे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे यहाँ पर सेंटेंस है वुडंट यू कीप प्रैक्टिसिंग, क्या आप प्रैक्टिस नहीं करते रहेंगे? इसी बात को हम चाहें तो यहाँ पर जैसे वुडंट है सिर्फ वुड बोलेंगे, वुड यू, और फिर यहाँ यू के बाद हम नोट लगाना पड़ेगा, बो-, बोलेंगे would you not keep practising, क्या आप प्रैक्टिस नहीं करते रहेंगे? तो ऐसे भी हो सकता है। और सेम तरीका हम इन बाकी सेंटेंसों में भी, सेंटेंसेस में भी चाहे तो लगा सकते हैं। तो देखते हैं इसको। सेकेंड नंबर क्या है कि wouldn't your friend keep coming, क्या आपकी फ्रेंड आते नहीं रहेंगे? और थर्ड है वुडंट यू कीप स्टडिंग, क्या आप पढ़ाई नहीं करते रहेंगे? तो ये हो गए अपने नेगेटिव विथ इंटरोगेटिव सेंटेंस। अब बारी आती है फिफ्थ नंबर सेंटेंस है to whom else would you keep asking, आप किस किस से पूछते रहेंगे? टू हुम एल्स का मतलब होता है किस किस से या फिर और किसको। तो यहाँ पे है कि to whom else would you keep asking, आप किस किस से पूछते रहेंगे। Let's see few examples of this. The first one is where would you keep searching her, आप उसे कहाँ ढूंढते रहेंगे? और सेकेंड है how long would you keep doing yoga, आप कितना देर योगा करते रहेंगे? और थर्ड है to whom else would you keep helping, आप किस किस की हेल्प करते रहेंगे? तो ये हो गए अपने डब्ल्यू एच वर्ड्स के साथ। अब है सिक्स वन लास्ट नंबर का सेंटेंस है कि why wouldn't he keep standing by her, वह उसका साथ क्यों नहीं देते रहेंगे? Why wouldn't he keep standing by her, वह उसका साथ क्यों नहीं देते रहेंगे? अब इससे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। The first example is why wouldn't you keep eating non veg, आप नॉन वेज क्यों नहीं खाते रहेंगे? सेकेंड है why wouldn't she keep cooking, वह खाना क्यों नहीं बनाती रहेंगी? और थर्ड है because of whom wouldn't he keep doing job, वह किसकी वजह से जॉब नहीं करते रहेंगे? तो ये हो गए अपने negative with W H words के साथ इंटरोगेटिव सेंटेंस, यानी कि छः टाइप हमने देख लिए यहाँ पे। सो उम्मीद करता हूँ कि ये छः आपको समझ में आ गया होगा और सबका एग्जाम्पल्स अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो डेफिनेटली आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं अपने क्वेश्चंस के आंसर। फर्स्ट वन है कि he was fumbling something in अलमीरा, वो अलमीरा में कुछ ढूंढ रहा था, टटोल रहा था। और सेकेंड है कि वह हकला रहा था, तो बोलेंगे ही वाज स्टैमरिंग। और थर्ड है कि उसके नाक से खून निकल रहा था, तो बोलेंगे blood was oozing from his nose. Ooze का मतलब होता है कोई लिक्विड चीज़ कहीं से निकलना या फिर बहना, so that is called blood, blood was oozing from his nose, उसके नाक से खून निकल रहा था, like this. So I am going to finish my video here. I would see you in next video. Till there, bye bye and take care.